इधर हो जाएगी समर की मौत और उधर होगी शो में नए विलन की एंट्री। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं स्टार प्लस के मोस्ट पॉपुलर शो अनुपमा की, जिसमें आने वाला है एक ज़बरदस्त मेगा ट्विस्ट जिसने फैंस को हिला कर रख दिया है। दरअसल शो का एक नया प्रोमो जारी हुआ है जिसमें समर की मौत वाला ये ट्विस्ट दिखाया जा रहा है और इस ट्विस्ट को देखने के बाद फैंस में एक अलग तरीके का गुस्सा है, रोष है मेकर्स पर कि वो इस तरीके का ट्विस्ट कैसे डाल सकते हैं, क्योंकि अगर ये ट्विस्ट शो में आता है तो उनकी अनुपमा और अनुज जो है वो फिर से अलग हो सकते हैं। तो वही फैंस अनुपमा और अनुज को अलग होता हुआ नहीं देखना चाहते और ये ट्विस्ट कहीं ना कहीं इन दोनों के सेपरेशन की कहानी को आगे बढ़ा सकता है। ऐसे में फैंस मेकर्स पर अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच दोस्तों हमें जानकारी मिली है शो में आने वाले नए विलन की। जी हाँ दोस्तों, समर की मौत के साथ साथ शो में होगी एक नए विलन की एंट्री, जिसके बाद शो में होगा काफ़ी कुछ धमाकेदार। तो कौन होगा वो विलन और क्या होगी आगे की कहानी, ये आपको इस रिपोर्ट में मैं पूरी डिटेल में बताऊंगी। लेकिन पहले ज़रा बात कर लेते हैं शो के करंट एपिसोड की, लेटेस्ट एपिसोड की। तो वही लेटेस्ट एपिसोड तो कुछ इसी तरीके से है कि अनुज के बर्थडे पार्टी की तैयारियां चल रही हैं। शाह परिवार और कपाड़िया परिवार जो हैं वो काफ़ी जश्न मनाने की तैयारी में हैं। उधर जो अनुपमा है उन्हें ये पता चल जाता है कि गुरु माँ जो हैं वो अनुज की असली माँ हैं। दरअसल अनुपमा जो है एक एनजीओ में जाती हैं दान का चेक लेकर, जो कि अनुज ने उन्हें बोला होता है। उसके बाद उस एनजीओ में जाकर उन्हें पता चलता है कि जो गुरु माँ हैं वो अनुज की असली माँ हैं। दरअसल चेक निकालते वक्त अनुपमा के पर्स से एक बच्चे की तस्वीर गिर जाती है, जिसके बाद एनजीओ के मैनेजर उनसे पूछते हैं कि ये बच्चा किसका है, तो उसके बाद वो बोलती हैं कि ये गुरु माँ उनकी हैं, उनके बच्चे की तस्वीर है जिसे वो ढूंढ रही हैं। तब एनजीओ का जो अनाथ आश्रम का जो मैनेजर है वो उन्हें ये डिटेल बताता है कि ये जो बच्चा है वो गुरु माँ मालती देवी का है और ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि खुद अनुज है। इसके बाद ये सच जानने के बाद अनुपमा जो है वो सन्न रह जाती है। हालांकि कहीं ना कहीं उसकी आंखों में खुशी के भी आंसू होते हैं, क्योंकि वो ये बात जान जाती है कि अनुज जो है वो अनाथ नहीं है, उनकी अपनी एक माँ है। और इस खुशी को आगे बताने के लिए वो वहाँ से रवाना होती हैं और रास्ते में मौजूद हैं। उधर जो है घर में बर्थडे की तैयारी चल रही है अनुज की। तो अभी फ़िलहाल का जो सिनेरियो है शो में वो यही दिखाया जा रहा है कि अनुज के बर्थडे पर आ, सब तरीके की तैयारी हो रही है और उन्हें सरप्राइज़ देने की तैयारी में है अनुपमा इस मेजर ट्विस्ट के साथ कि गुरु माँ जो है वो अनुज की असली माँ है। अनुपमा जो है ये बात जानकर फिलहाल काफ़ी खुश हो रही हैं कि अनुज की माँ का पता चल गया है। उधर अनुज का जो रिएक्शन है गुरु माँ की तरफ वो कुछ खास नहीं है। वो गुरु माँ को लेकर एक अलग तरीके की निगाहें रख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि वो गुरु माँ को लेकर नाराज़ हैं और उन्हें, उनसे उनकी वाइब्स नहीं मैच हो रही। लेकिन अब देखना ये रहेगा कि अनुज को अनुपमा ये सच कैसे बताएगी और इस सच को सुनने के बाद अनुज का इस पर क्या होगा रिएक्शन। तो भाई दोस्तों, ये तो रही बात शो के करंट ट्रैक की, लेकिन बात कर लेते हैं अब शो में आने वाले इस मेगा ट्विस्ट की, जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पर हो रही है, जो कि है समर की मौत वाला ये ट्विस्ट। दरअसल दोस्तों, शो का एक प्रोमो जारी किया गया है। सोशल मीडिया पर इस प्रोमो को लेकर हो हल्ला मचा हुआ है। फैंस के बीच एक खलबली है कि आखिर मेकर्स मौत वाला ये ट्विस्ट क्यों डाल सकते हैं, जबकि समर की लाइफ में एक खुशी आने वाली है, उनकी पत्नी खुश हैं, वो ऑलरेडी काफ़ी सारे दुख से झेल चुकी हैं और अब समर की मौत वाला ये ट्विस्ट शो में क्यों डाला जा रहा है, अननेसेसरी, ऐसा कहना है फैंस का, क्योंकि फैंस के मुताबिक अब तक जो कहानी चल रही है उसे वो काफ़ी पसंद कर रहे हैं, क्योंकि एक हैप्पी मोड में कहानी चल रही है, सब लोग खुश हैं, सब अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों वो कहानी ही क्या जिसमें ट्विस्ट ना हो। तो भाई मेकर्स ने ये ट्विस्ट डाला है तो उन्होंने कुछ सोच रखा है। दरअसल मेकर्स की प्लानिंग ये है कि इस ट्विस्ट के साथ वो शो में करने जा रहे हैं एक मेजर और बड़े विलन की एंट्री, जिसकी एंट्री का किसी ने अंदाज़ा नहीं लगाया है अभी तक। जी हाँ दोस्तों, एज ए ऑडियंस आपने कभी नहीं सोचा होगा कि शो में एक नए विलन की एंट्री हो सकती है, लेकिन कौन होगा वो विलन, इसके बारे में पूरी डिटेल में आपको हम इस रिपोर्ट में बताते हैं। तो दोस्तों ध्यान से सुनिए, वो विलन कोई और नहीं, कोई और नहीं बल्कि होंगे वनराज। जी हाँ दोस्तों, अनुपमा के एक्स वनराज। तो दोस्तों ये हमें जानकारी मिली है शो से जुड़े सूत्रों से कि आने वाले दिनों में जो है वनराज जो है शो के मेजर विलन के तौर पर एक बार फिर से ग्रैंड एंट्री मारेंगे, एक, एक बार फिर से कमबैक करेंगे, जो कि इस वक्त शो में काफ़ी अच्छे और पॉजिटिव इंसान के रूप में आप देख रहे हैं। लेकिन हमें शो से जुड़े सूत्रों से यही जानकारी मिली है दोस्तों कि आने वाले दिनों में वनराज शो के नए विलन के तौर पर इंट्रोड्यूस किए जाएंगे बहुत जल्द। तो भाई दोस्तों ये हमें कैसे पता चला, ये हम आपको बताते हैं। दरअसल आपने अगर शो का ये लेटेस्ट प्रोमो देखा है जिसमें समर की मौत दिखाई जा रही है और पूरा परिवार जो है काफ़ी सन्न रह जाता है और अनुपमा जो है रोने लगती हैं, पूरा परिवार शॉक्ड है। इस ट्विस्ट को देखने के बाद सब लोग ये सोच रहे हैं कि आगे कहानी क्या मोड़ लेगी। तो दोस्तों आगे इस प्रोमो में अगर आप देखें, नोटिस करें तो आगे वनराज जो है समर की मौत का जिम्मेदार इस प्रोमो में बता रहा है अनुज को कि अनुज जो है वो समर की मौत के जिम्मेदार हैं। इधर ये सुनने के बाद, एक तो समर की मौत सुनने के बाद सब शौक थे, लेकिन जैसे ही अनुज का नाम बीच में आता है तो सारा परिवार और ज़्यादा हैरान रह जाता है, सन्न रह जाता है कि ये कैसे हो गया, आखिर अनुज जो है वो समर की मौत के जिम्मेदार कैसे हो गए। तो भाई ये ट्विस्ट है, अभी तक इसका रिवील नहीं किया गया है कि आगे क्या दिखाएंगे, लेकिन अपकमिंग एपिसोड के बारे में हमें ये जानकारी मिली है दोस्तों शो से जुड़े सूत्रों से कि आगे वनराज जो है शो में विलन के तौर पर आएंगे और उन्होंने क्योंकि ये बात बोल दी है कि अनुज जो हैं वो समर की मौत के ज़िम्मेदार हैं, तो ऐसा हमें पता चला है कि बल्कि अनुज नहीं बल्कि वनराज जो है कहीं ना कहीं अपने बेटे समर की मौत के जिम्मेदार हैं। दरअसल अगर आप शो को पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा ही होगा कि वनराज जो हैं वो अनुपमा के पति रह चुके हैं और अनुपमा और अनुज की जो केमिस्ट्री है, जो प्यार है, उससे कहीं ना कहीं वो पुराने टाइम में काफ़ी ज़्यादा दुखी थे, आहत थे, लेकिन एक अच्छे इंसान की तरह उनका रोल अब तक आप देख रहे हैं। मगर ये बताया जा रहा है दोस्तों कि आने वाले दिनों में वनराज को मेकर्स एक बड़े विलन के तौर पर इंट्रोड्यूस करेंगे, जिसका फैंस ने अंदाज़ा भी नहीं लगाया। और यही कहा जा रहा है कि समर की मौत वाले इस ट्विस्ट के साथ ही उनकी शो में एज अ विलन एंट्री होने वाली है और ये धमाका जो है जब शो में होगा तो काफ़ी बवाली होगा। अब आप अंदाज़ा ही लगा लीजिए, क्योंकि जो कहानी है वो एकदम से नए ट्रैक पर जा रही है। एक स्वीट पॉजिटिव कहानी जो है एकदम से एक ट्विस्ट और मर्डर मिस्ट्री टाइप सी कहानी की तरफ मुड़ रही है, क्योंकि समर की जो मौत है वो एकदम अनएक्सपेक्टेड है फैंस के लिए भी, और कहीं ना कहीं शो में जिस तरीके की कहानी दिखाई जा रही है ये काफ़ी अनएक्सपेक्टेड होगा, क्योंकि समर जो है वो पिता बनने वाले हैं और वहाँ एक तरफ समर की पिता बनने की खुशियाँ मनाई जाएंगी तो वहीं दूसरी तरफ उनकी मौत की खबर आएगी जब घर में, तो क्या होगा सन्नाटा। लेकिन दोस्तों अब समर की मौत के बाद कहानी क्या रुख लेती है इसके बारे में तो ज़्यादा कुछ डिटेल में सामने नहीं आया है, ना ही ये कहा जा रहा है कि किस तरीके से आ, समर की मौत होगी और किस तरीके से उन अनुज को ब्लेम किया जा रहा है। लेकिन ऐसी भी जानकारी दोस्तों हमें मिली है कि समर की जो ये मौत है उसके ट्विस्ट में कहीं ना कहीं वनराज का हाथ है, क्योंकि ऐसा भी हमें सुनने में आया है शो से जुड़े सूत्रों से कि भाई दोस्तों कि जो आगे की कहानी है वनराज जो है वो अनुज को मारने की कोशिश करता है, लेकिन लेकिन धोखे से समर की हो जाती है मौत। और इस बात को वनराज किसी के सामने रिवील नहीं करेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अनुज को लेके वनराज के मन में एक कसक है, एक अलग सी चीज़ है, क्योंकि अनुपमा अब अनुज की पत्नी है, तो ये कहीं ना कहीं वनराज के मन में रहा है। और अब वनराज जो है पॉजिटिव इंसान बन गए हैं, लोगों को बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि वो आगे जाकर ऐसा करेंगे। लेकिन हमें जैसी जानकारी मिली है दोस्तों तो कहानी कुछ यही रुख लेने वाली है, क्योंकि वनराज जो हैं वो अनुपमा से एक तरीके से जैसे आप कहिए कि जलन हो रही है अनुपमा और अनुज के प्यार को देखकर, उनके रोमांस को देखकर कहीं ना कहीं वनराज जो हैं कुड़े जा रहे हैं। और जब वनराज को मौका मिलेगा अनुज को मारने का या उन्हें अपने रास्ते से हटाने का, तो इस बीच समर बीच में आ जाएंगे गलती से और उनकी हो जाएगी मौत। और इसीलिए कहीं ना कहीं वनराज जो हैं वो अनुज पर गेम खेल जाएंगे समर की मौत वाला। लेकिन अब आगे की कहानी ये होगी या नहीं इसको हम पूरी तरीके से कंफर्म नहीं कर सकते दोस्तों, क्योंकि ये बातें जो हैं वो बताई जा रही हैं शो से जुड़े जो सूत्र हैं वो हमें बता रहे हैं। आगे कहानी वाकई इस तरीके का रुख लेगी उसके लिए तो हमें शो के आने वाले लेटेस्ट अपकमिंग एपिसोड्स का जो है इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि जो फ़िलहाल की कहानी है वो अभी अनुज के बर्थडे पार्टी की दिखाई जा रही है और बर्थडे पार्टी का जब ये सीक्वेंस एंड होगा तो उसके बाद उसके बाद जो नया सीक्वेंस आएगा वो यही सीक्वेंस होगा समर की मौत वाला, और समर की मौत वाले ट्विस्ट के साथ ही हो जाएगी शो में वनराज की एज ए विलन एंट्री। लेकिन देखना ये रहेगा कि वनराज की एज ए विलन एंट्री जो है वो किस तरीके से मेकर्स दिखाएंगे और किस तरीके से होगी समर की मौत। ये सारे जो सवाल हैं वो आपकी तरह हमारे मन में भी उठ रहे हैं, इन्हें जानने के लिए हम भी बेचैन हैं। लेकिन शो को जितना हम फॉलो कर रहे हैं, जिस तरीके से हम फॉलो कर रहे हैं और जिस तरीके से शो से जुड़ी खबरें हम फॉलो कर रहे हैं, उससे अंदाज़ा यही लग रहा है दोस्तों कि वनराज जो है एक बहुत ही बड़ा मेजर ट्विस्ट होने वाले हैं आने वाले दिनों में शो में, जो कि कहानी को बिल्कुल बदल कर रख देंगे और ऐसी हलचल मचाएंगे फैंस के दिलों में जिसका फैंस ने कभी भी अंदाज़ा नहीं लगाया होगा। तो भाई दोस्तों, इतनी सारी डिटेल जानने के बाद भाई अनुपमा के आने वाले एपिसोड्स को लेकर हम तो हो गए हैं काफ़ी एक्साइटेड। आप कितना एक्साइटेड हैं और शो के आने वाले एपिसोड्स को लेकर आपका क्या कंक्लूजन है, आपकी क्या राय है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। साथ ही बॉलीवुड और टीवी से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को कीजिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी।